Lumpy स्किन डिजीज एक वायरल इन्फेक्शन है जो संक्रमित पशुओं से अन्य पशुओं में तेजी से फैल रही है। देश भर में अब तक इस वायरस से हजारों पशुओं की मौत हो चुकी है। क्या इस वायरस से इंसानों को कोई खतरा है? आइए जानते हैं एक्सपर्ट से। एक्सपर्ट के मुताबिक Lumpy एक वायरल डिजीज है जो संक्रमित पशुओं से अन्य पशुओं में बेहद तेजी से फैलती है। Lumpy virus खून चूसने वाले कीड़ों, मच्छरों की कुछ प्रजातियों और पशुओं को कीड़े के काटने से फैलता है। अब सवाल उठता है कि अगर यह मच्छर कुछ प्रजातियों और कीड़ों से फैलता है तो क्या इंसानों के लिए भी Lumpy virus संक्रामक और खतरनाक है? इससे जुड़े सभी सवालों के जवाब डॉक्टर से जानते हैं। नई दिल्ली के गंगाराम हॉस्पिटल के प्रिवेंटिव हेल्थ डिपार्टमेंट की डायरेक्टर सोनिया रावत के मुताबिक Lumpy virus की वजह से जानवरों की स्किन पर जगह जगह निशान बन जाते हैं और सही समय पर इलाज न मिलने पर पशु मर जाते हैं। ये बीमारी गाय, भैंस, भेड़ और बकरी में तेजी से फैल सकती है। अभी तक Lumpy virus से इंसानों को संक्रमण होने का कोई मामला सामने नहीं आया है। यह वायरस पशुओं के लिए घातक होता है, लेकिन इंसानों को इसका खतरा न के बराबर होता है। हालांकि लोगों को संक्रमित पशुओं से थोड़ी दूरी बरतनी चाहिए। सोनिया रावत कहती हैं कि Lumpy virus से संक्रमित होने वाले पशुओं को दूसरे पशुओं से अलग कर दें और इसकी देखभाल करने के बाद अपने हाथों को अच्छी तरह साबुन से धोएं। कोशिश करें कि आप अपने हाथों को पशुओं की स्किन पर न लगाएं। डॉक्टर की सलाह पर सभी पशुओं का वैक्सीनेशन करा सकते हैं। इससे यह बीमारी फैलने का खतरा कम हो जाएगा और पशुओं और उनके आसपास रहने वाले लोग भी पूरी तरह सुरक्षित रहेंगे। समय रहते पशुओं की देखभाल की जाए तो इस बीमारी से बचाव किया जा सकता है। I hope you guys, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें। आपके एक लाइक से हमें और वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता है। Thank you so watching video. धन्यवाद।